प्रवीन कुमार विशेश रूप से मौजूद रहे इस बैठक में पुरानी पेंशन बहाली के लिए रणनीती बनाई गई प्रतारित करमचारियों के अनुसार हर समय करमचारियों का आर्थिक वा मानसिक रूप से प्रतार ना करना देश के विकास के लिए ठीक नहीं है इस देश की उन्नती तभी सही है जब सभी करमचारियों को एक समान विकास के साथ जोड़ा जाएगा सभी करमचारियों ने एक अंतिम आग्रें उनसे किया है जो शपत लेने के बाद पेंशन लेने का अधिकार प्राप्त कर सकते हैं उन्हें कहा कि 2003 के बाद करमचारियों को पेंशन बहाल की जाए अन्यता आंदोलन होगा जिसकी जिम्यदारी परदेश सरकार की होगी ब्लॉक अधिक शुबाशर्वा ने भी कहा कि मई 2003 के बाद बंद पुरानी पेंशन को बहाल ना करना इस देश के करमचारियों के साथ अन्याय है जिसके चलते 28 अक्टूबर को पूरे देश के सांसदों के घर के बाहर एक दिन का अंशन रखा जा रहा है जिसके दिशा निर्देश स्टेट कारेकारणी ने सभी बलॉकों और जिलाओं को दे दी है अगर इस पे भी बात नहीं बनती है तो जल्द ही संसद का घिराव किया जाएगा और 2003 के बाद वालों की पेंशन बंद करने वालों को पुने पेंशन बाहल करने पड़ेगी आज जो वह यहां भवाना बलॉक एंटियस की जो मीटिंग थी यहां पदिदिकारियों की मीटिंग बलाए गई थी अब यह मारा मुद्दा है कि अभी जो आने वाली थाइस अक्तूबर को जो हमें दिशन परदेश कारेकारणी से मिले हैं उसके अनुसार जो सांस्तों के घर में जो एक दिन का उपवास उनके घर पर रखा जाएगा उसके बारे में आज हम यह मीटिंग करने जा रहे हैं अब क्या मुद्दा है में मुद्दा है कि हमें जो पंदरब मैई दो जाट तीन से जो करबचारियों को न्यू पेंशन स्कीम में डाल दिया है हमारा एक ही मांग है कि हमें old pension scheme में रहनी दी जाए एंपिस में हमें कोई फाइदा नहीं है कि कोई घाटा हो रहा है दिन पर दिन लोगों की जो statement आ रही है नेस जेल की उसमें कभी अर्मी नेकल पांच हजार कभी तीन अजार कभी आठाजार पे जो वो कम हो रहा है सरकार दोर अगर आपके मांग नहीं माना जाता है तो अब क्या अगला आपका कदम हो आप सरकार अगर पहले वी कई बार इंसे मिल चुके हैं अगर सरकार अमारी मांगन नहीं मानती है तो हम आगे जो आए जो संसत का घिराब करने जा रहे हैं